नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सिर्फ तीन दिन तक खाएं ये चीज़, कभी नहीं आएगा हार्टअटैक। ये है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। हार्टअटैक एक बहुत ही गंभीर रोग है। हार्टअटैक को दिल का दौरा पड़ना भी कहते हैं। अधिकतर लोगों को हार्टअटैक तब पड़ता है जब दिल तक खून पहुंचाने वाली किसी एक या एक से अधिक धमनियों में जमे वसा के थक्के के कारण रुकावट आ जाती है। पहले के समय में सिर्फ उम्र दराज लोगों को ही हार्टअटैक होता था, लेकिन आजकल के बिगड़ते लाइफस्टाइल और तनाव भरे जीवन के चलते आजकल नौजवान भी हार्टअटैक के रोगी होते जा रहे हैं। हार्टअटैक के रोगियों को कभी-कभी यह पता ही नहीं होता है कि वे हृदय रोगी हैं, क्योंकि जब उन्हें अपने शरीर में इस बीमारी के लक्षण दिखाई देते हैं तो वे उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसके चलते बाद में गंभीर परिणाम भुगतने पड़ते हैं उनको। हार्टअटैक के मरीज अगर पहले से ही शरीर में दिखने वाले लक्षणों को गंभीरता से ले लें तो मामले पर काबू पाया जा सकता है। हार्टअटैक के करीब एक महीने पहले से सीने में हल्का दर्द, सांस लेने में दिक्कत, फ्लू की समस्या, मितली, ब्लड प्रेशर का लो या हाई होना, अधिक पसीना आना, कमजोरी महसूस होना, तनाव और घबराहट जैसे लक्षण दिखने लगते हैं। हालांकि जब हार्टअटैक अपने चरम पर पहुंच जाए तो उस स्थिति में दवाई लेना सही है, लेकिन एक आम इंसान को जिसे कभी हार्टअटैक नहीं आया है या जिसे हार्टअटैक के लक्षण शरीर में दिखते हैं तो उससे प्राकृतिक चीज़ों का सहारा लेना चाहिए। आज हम आपको हार्टअटैक से बचने के लिए गेहूं के ज़बरदस्त फ़ायदे बता रहे हैं, यानी कि अंकुरित गेहूं को खाने से शरीर को स्वस्थ रखा जा सकता है। अंकुरित गेहूं के द्वारा हार्टअटैक से बचने के लिए सबसे पहले गेहूं को 10 मिनट के लिए पानी में उबाल लें और फिर उन्हें अंकुरित करने के लिए किसी कपड़े में बांध कर रख लें। ऐसा करने से गेहूं अच्छी तरह से अंकुरित हो जाएंगे। जब गेहूं में करीब एक इंच तक लंबे अंकुर हो जाएं तो रोज आधी कटोरी सुबह खाली पेट उन्हें खाएं। सिर्फ तीन से चार दिन तक ही ऐसा करने से आपको अपने शरीर में काफ़ी बदलाव देखने को मिलेगा और जीवन में हार्टअटैक आने के चांस भी बहुत ही कम हो जाएंगे। अब अगर आपके मन में यह सवाल आ रहा है कि अगर गेहूं को उबालेंगे तो यह अंकुरित कैसे होंगे, तो आपको बता दें कि जब उबले हुए गेहूं को अंकुरण के लिए रखा जाता है तो उनमें से लगभग पाँच से दस परसेंट गेहूं में ही वो सामर्थ्य होता है कि वो अंकुरित हो जाए और जिन गेहूं में उबलने के बाद ये सामर्थ्य होता है वहीं हार्टअटैक के लिए औषधि साबित होते हैं। ये ध्यान रखिए, मुश्किल काम है लेकिन आपके लिए बेहद ही लाभकारी और फ़ायदे से भरा हुआ कार्य है ये। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।